एलो फ्रेंज मेरे यूब टू चैनल इंप्रूफ यूर नोलेज में आप सभी का श्वागत है फ्रेंज आज मैं गोवी पराथा की रेश्पी लेकर आए हूं केली फ्लावर का पराथा बहुत ही स्वादिश्ट होता है और बनाना भी बहुत ही आसान है पराथा बनाने में हम इसे बनाना शुरू करते हैं गोवी के पराथा बनाने के लिए हमने लिया है यहां 500 ग्राम फूल को भी इंगलिस में इसे केली फ्लावर करते हैं तो हम एक ताजी फ्लावर लिये हैं अब हम क्या करेंगे इसके पीछे वाले पार्ट को चाकू से निकाल देंगे त्योंकि ह सब्सक्राइब हमें कीवर इसकी फ्लावर ही लेनी है एक्स्ट्रा निकाल देना है अब हम इस फूल को गरम पानी से दो लेंगे तो हमने गैस पर पानी गरम होने की लिए हैं वहां चलते हैं गैस पर पानी गरम हो चुका है अब हम गोभी के एक एक फ्लावर्स को अलग ऐसे कड़के और गरम पानी में छोड़ देंगे तो हमें एक एक फ्लावर्स को ऐसे ऐसे अलग करना है और पानी में छोड़ देना है एक-एक फुल को देखी हमने तोड़के पानी में डाल दिया अभी इसमें रूट्स लगे हुए हैं तो हम इसे निकाल देंगे चाकू से और अब हम चाकू से चाड़ भागों में काटके और इसे अलग-अलग कर देंगे पानी में डालने का रीजन हम आपको बता दे रहे हैं गोभी में कोई केमिकल हो या कोई भी इंसेक्ट हो तो गरम पानी से धो देने पर ये निकल जाता है तो बस हमें इतना ही देर के लिए गरम पानी में डालना है हमें कोई वायल बगेर नहीं करना है गरम पानी में हमने फ्लावर्च को दो लिया है अब हमें एक चम्मस की मद निकाल लेंगे, तो आप देख सकते हैं, ये गॉयल नहीं हुआ है, केवल धुलने जैसा हो गया है, हम ऐसा कहेंगे, हम इसे गरम पानी से दो लिए हैं, तो चलिए हम इसे ग्रेटर से ग्रेट कर लेते हैं, तो चलिए हम एक एक फूल को इस ग्रेटर पर रखके ग्रेट कर ल तो हम कभी भी गोफी पड़ाठे के लिए जब ग्रेड करेंगे तो पतला वाला से ही करेंगे तभी हमारी इस टॉफी जो है वह अच्छे से तयार होती है तो हम इस गोफी को ऐसे गीश देंगे बहुत असानी से हो जाता है ऐसे हम गोफी को घीश लेंगे आप देख सकते हैं कितना बारी घीशने पर ये गोफी गिर रहा है हमें ऐसे ही पड़ाठे के लिए गोफी चाहिए तो चलिए हम सब गोफी घीश लेते हैं तो आपको हम दिखा दे रहे हैं सभी गोफी को हमने बारी ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है कद्दू कस करते टाइम हाथ को सौधानी से पकड़के फिर कीजिए नहीं तो क्या होता है आप उसका प्वाइन परने कड़र रहता है हमने गोफी को अच्छे से कद्दू कस किया अब हम इसे एक बॉल में ट्रांसफर कर लेंगे, गोभी में ज्यादा पानी रहता है, यह सब को पता है, तो हमें पराठे के लिए एक्स्ट्रा पानी निकालना है, इसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें हम थोड़ा सा नमक लेंगे और ऐसे डाल देंगे, नमक को हम अच्छे स जैसे मिक्स कर लेंगे, अब हम क्या करेंगे, इसे एक कभर से कभर करके, दस से पंदरा मिनल के लिए छोड़ देंगे, तो वह भी अपना एक्स्ट्रा पानी जो है छोड़ देगा, फिर हम पानी जैसे निकालेंगे, वह भी आपको बताएंगे, जब तक अपना गोभी रे मिहु का आटा, अठी में डालेंगे थोड़ा सा नमग, थोड़ा सा नमग नमक डालना है, नमक को हम आठे के साथ ऐसे मिक्स कर लेंगे, और हम थोड़ा थोड़ा पानी जालके, जैसे रोटी चपाती का अठाब लगाते हैं, वैसे आठा लगा देंगे, तो हम ऐसे थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे जैसे आपने आटा लगाते हैं वैसे ही लगाना है इसमें कोई ट्रीक नहीं है आटा को हमने ऐसे मुठी से मसल मसल की चार से पास मिनद तक अच्छे से गुंदा है अब हम इस आटा को कभड करके छोड़ देंगे रेष्ट करने के लिए दस मिनद हो चुके हैं चलिए हम गोवी सेख कर लेते हैं तो हम धक्कन हटा देंगे और हम आपको दिखा दे रहे हैं ये गोवी जो है काफी मॉस्टर छोड़ चुका है तो हम इसकी पानी कैसे निकालेंगे हाथ में थोड़ा सा गोवी लेंगे और एक बॉल में इसे हम दपाते हुए ऐसे गिराएंगे आप देख सकते हैं एक पार हमने मुठी से प्रेस किया इतना सारा ये पाने निकला तो ऐसे हमें गोवी के सभी पानी को निकाल देना है क्योंकि जब हम आठा में भढ़ेंगे तो अपनी आठा गीला नहीं होगा और बहुत बढ़ियां पराठा त्यार होता है तो ये मेरा पहला टिप्स है इसे आप ज़रूर घ्यान से रखिएगा थोड़ा यहां पे ताकत लगाना पड़ता है तभी अच्छे से पाने निकलता है इसे आप कपड़ा में भी रख के निकाल सकते हैं कोई पतलाब कपड़ा तो उसमें डाल के पाने निचोड़ सकते हैं तो आपने देख लिया हमने आधा किलो केली फ्लावर से इतना पानी निकाल लिया तो इसे हम साइट में रख लेंगे या तो आप कोई ग्रेवी बना रही हो उसमें डालिए यहां आटा भी गुश सकते हैं तो चलिए हम इसे साइड में रख लेते हैं अब हम इसी बोल में अपनी गोफी को ऐसे खूल लेंगे क्योंकि जब हम प्रेज किये हैं तो यह ऐसे धेले जैसा बन गया है तो हम इसे खूल लेंगे अब हम इसमें डालेंगे प्याज तो प्याज को हमने बाड़ी बाड़ी काट रखा है इसमें हम डालेंगे चार कली लहसुन जिसे हमने ग्रेट किया है तो मेरा दूसरा टिफ्स यह है कि कभी भी आप इसमें अध्रक लहसुन प्याज डालिए तो उसका पेश्ट मत आप अपने तीखा के कॉडइन डालिए इसमें हम डालेंगे थोड़ा सहीं एक चमच आजवाईङई, अधा चमच हम लाल मिर्ट पाउडर डालेंगे, क्योंकि हमने हडी मिर्ट डाल रखा है, तो आपको अपने इपजह अनुषा डालना है, पीखा जीतना ख़ाना है उतना डाली, कम डालना हैं, डालिए इसमें हम आधा चमच जीरा पॉडर डालेंगे अधा चमच अमचुर पॉडर से इसका टेश्ट बढ़ जाता है श्वाद के अनुशार हम नमक डालेंगे तो हमने गोभी को भी नमक से मेरिनेट किया था आठे में भी नमक है इन सारी बातों को ध्यान में रखते तो यह अपना गोभी का श्टफिंग तयार हो चुका है आप देख सकते हैं थोड़ा अभी मॉस्टर नहीं है एक तब खुला खुला तयार हुआ है फिर जब हम पराठे बनाएंगे तो कोई विकत नहीं आएगी अब हम लाश्ट में डालेंगे इसमें गरम मशाला तो यह भी हम अध्धा चमत ही टालेंगे क्योंकि अपनी इश्टरफिंग फोरी सी है और इसमें फ्रेस धनिया पत्ता जिसे धोकी हमने बारेक-बारेक काट लिया है इसका भी उने पाने निकाल के काटा है यानि कि धोने तो फाइनली अपनी एश्टरफिंग तैयार हो गई अब आठा को हम चेक कर लेते हैं आठा का हम कभर हटाएंगे आप देख सकते हैं दिखने में ही कितना अच्छा ये आठा दिख रहा है एक ताम एश्मूथ और अच्छे से गूदने पर ये बहुत ही सुन्दर होता है यानि कि इसमें जब हम भड़ेंगे तो अच्छे से पराठा तैयार होगा तो चलिए हम ए बड़ा बड़ा बॉल्स बनाएंगे क्योंकि हमें उसे कभर करना है अंदर देखिए हम इतने बढ़े बढ़े चार बॉल्स बना ले रहे हैं हमने चार बॉल्स लिए अब चकला लाते हैं हम अब हम बॉल्स को साइट कर लेंगे और थोड़ा सा शुखा आटा लेंगे जिससे कि हम पराठे पर डस्ट करेंगे तो थोड़ा सा लेना है अहां पी शुखा आटा अब हम इस लोही को ऐसे हाथेलियों से मसल के गोल फिर इसके ऊपर हम आटा से ऐसे डस्ट करेंगे अब इस बॉल को हम क्या करेंगे यह दोनों अंगूठों के बीच से ऐसे कड़के एक बॉल्स के कटोरी बनाएंगे यानि कि आटा की कटोरी आप देख सकते हैं बीच में हम मोटा पड़त रखेंगे जब हम बेलन से इसे ब दबाते हुए यह बहुत असानी से हो जाता है थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है तो हमने यह कटोरी तयार किया अब हम इस कटोरी में श्टफिंग डालेंगे तो जितना श्टफिंग आप से आ सके उतना इसमें भढ़िए पराठा मजेदार होगा तो हमने आप दबाएंगे और ऐसे आटा को फिर एक जगह ही कठा करेंगे अधर चला गया थोड़ा हम और डाल लेते हैं और ऐसे दबाते हुए बॉल्स को फिर से जूड़ेंगे यानि कि ऐसे हं थेलियों से धीरे धीरे यह तो आटा है आप अपने मन पसंद अनुशार धीरे धीरे इस को जॉइंट कर लेजिए तो आप देख सकते हैं पता चल रहा है कि हमने इसमें श्टफिंग डाला है बॉल्स फिर से तैयार हो गया अब हम हथेली से इसे ऐसे प्रेस कर लेंगे इस छोड़ी छोड़ी चीश से इससे पडाठा अपना बहुत सुंदर बन सकता है फिर हम इस इसे आठा में डश्ट करके और अंगूरियों की मदल से ही पडाठे को फैलाएंगे तो ऐसे हम इससे क्या होगा इस स्टफिंग हर कोनी कोनी में एक दम बडावर फैलेगी आपको दिखा दे रहे हूं मिल्कुल नहीं फूटा इतना बड़ा अपना पड़ा तैयार हो गया अब बाकी का हम गोल बेलन से करेंगे तो हम यहां पर एक रोटी बनाने वाला इस चकला लिए हैं बेलन से इसे ऐसे फैलाएंगे तो यहां पर हमें प्रेस करते हुए नहीं फैलाना है हलका हलका ऐसे रोल करते हुए पडाठे को फैलाना है पराठे को फैला लेंगे इतना बढ़िया पराठा तैयार हो रहा है तो हमें इतना ही बड़ा पराठा बनाना है अब बड़ी लोई लेंगे तो बड़ा पराठा तैयार होगा चोटी लोई लेंगे, तो छोटा तयार होगा. अब देख सकते हैं, एक डर मेडियम लॉघ्धार का बहुत ही बढ़िया पराठा तयार हुआ है. तो चलिए हम गयास के तरफ चलते हैं. हम यहां पैन गरम किये हैं. आप चाहे तो यहाँ पे तावा भी गरम कर सकते हैं पर हम जब घी डालते हैं पैन में तो फैलता नहीं है पराठे के अंदर ही रह जाता है हमने इसमें पराठा डाल दिया अब हम इसे आधा मिनट तक मेडियम फ्लेम पे शेख लेंगे एक साइट से फिर हम इसे शेख करेंग आधा मिनट हो चुका है अब हम चम्मच में तेल लेंगे आप चाहे तो देशी घी डालिए और किनारे किनारे ऐसे थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे इससे इसका किनारा जो है अच्छे से फ्राइब हो जाता है और पराठा बहुत अच्छा तयार होता है अब हम एक एस तो ऐसे हम स्पेचुला पर उठाएंगे और बढ़िया अपनी पड़ाथा तयार हुई है तो ऐसे ही हम उलट पलट के पड़ाथा सीख लेंगे अब हम उपर से एक चमचे से पेल फैला लेंगे और पड़ाथे तो फिर से उलट लेंगे इसके उपर हम खोड़ा सा तेल एक फैला लेंगे और बस हमें उलट उलट के इसे पड़ाथे का कलर देना है तो आप देख सकते हैं अपनी वह भी पड़ाथे का कलर कितना सुन्दर आया है पैन बिन बनाने का यही खाइदा है कि एक्ष्ट्रा तेल तावा पे ठैल जाता है फिर पड़ाथा सीखने में दिकत आता है कौन करता है कि गोभी का पराथा फूरता नहीं है आप देखिए कितना अच्छा गोल गोल फूला है अब बस हमें क्या करना है इसे एक प्लेट में निकाल देना है आपने देख दिया इसे बनाना कितना आशान है और खाने में तो टेष्टी होता ही है तो इसे आप भी जरूर बनाईए अपने बच्चों को खिलाईए गेश्टाय तो खिलाए डीनर लंच में बनाईए तो फ्रेंट्स अगर आज की मेरी लेश भी अजी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूली, धन्यवाद.